Hello friends, welcome back to natural life. दोस्तों, आज मैं अगेन एक साड़ी का रीयूज़ आपको बताने वाली हूँ। तो इसके लिए देखिए, मैंने ये पुरानी साड़ी ली है मेरी, ये मेरी सासू माँ की साड़ी है, लेकिन ये ऐसे ही पड़ी हुई है, अब इसे कोई नहीं पहनता है। तो इसमें मैच करता हुआ मैंने इस तरीके का वाइट कलर का अस्तर ले लिया है और अस्तर को देखिए मैंने फोर फोल्ड किया हुआ है और मैंने अपनी एक पुरानी kurti ली है, इसे भी मैं फोल्ड कर रही हूँ। और इस तरीके से देखिए मैंने अस्तर के ऊपर जो अस्तर का फैब्रिक है उसके ऊपर इसे रख लिया है और यहाँ पर हमें मार्क करना है। यहाँ पर साइड में आपको जितना एक्स्ट्रा चाहिए उतना आप एक्स्ट्रा मार्जिन रखकर मार्क कर लीजिए। और यहाँ पर देखिए मैंने स्ट्रेट नहीं किया है मार्किंग, क्रॉस में कर दिया है यहाँ नीचे से, तो क्योंकि मैं इसे ए लाइन kurti बनाने वाली हूँ। तो ये देखिए मार्क करने के बाद मैंने इसे कट भी कर लिया है। समथिंग वन इंच जितना हम यहाँ से क्रॉस कट करेंगे नीचे बॉटम की ओर। तो ये देखिए ये हमारा अस्तर कट हो चुका है। अब हम नेकलाइन की कटिंग करेंगे। तो चौड़ाई मैंने ली है 3.5 इंच और लंबाई भी मैंने ली है 3.5 इंच। बॉक्स बनाने के बाद इस तरीके से हमें कर्व शेप देना है और मैं इसे कट कर लूँगी। ऊपर से हमें हाफ इंच जितना शोल्डर स्लोप देना है। अब मैं लूँगी साड़ी और साड़ी को देखिए मैं इस तरीके से फोल्ड कर रही हूँ और इसकी लंबाई मैं मेज़र कर रही हूँ। तो जितना आप लंबा रखना चाहते हैं उतना आपको लेना है। मैं ले रही हूँ 42 इंच। और 42 इंच जितनी मैंने यहाँ से साड़ी को फोल्ड करके रखी है और मैं यहाँ से इसे कट कर लूँगी। एक छोटा सा कट लगाना है, उसके बाद मैं इसे इस तरीके से खींच लूँगी तो ये अच्छे से हमारी कटिंग हो जाएगी इक्वल साइड में। अब यहाँ पर जो फूल लगा हुआ था वो भी मैंने निकाल दिया है और एक साइड पर बॉर्डर लगी हुई थी वो भी मैंने रिमूव कर दी है। साड़ी में देखिए इस तरीके के पेच भी लगे हुए हैं, तो आप अगर उसका कहीं पर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मैंने उसे साइड में करते हुए देखिए जो वाइट हिस्सा था वहाँ पर ही इस तरीके से अस्तर रख कर इसकी भी कटिंग कर ली है। और जो मिडल था इसका सेंटर निकालते हुए मैंने मिडल में कट कर लिया है। अब मैंने फ्यूज़ पेपर लिया है थर्टीन बाय नाइन इंच का और इसे हमें सेंटर से फोल्ड कर देना है इस तरीके से। और जो साइड का बचा हुआ फैब्रिक था ना रेड कलर का, वो भी मैंने लिया है देखिए। अब इसे हम फोल्ड करके मिडल से कट कर लेंगे और देखिए हमें एक साइड से इस तरीके से हल्का सा कर्व शेप देते हुए कट कर लेना है।
तो ये देखिए, ये मेरे दो हिस्से इस तरीके से रेडी हो चुके हैं और ये फैब्रिक हमारा पूरा जॉइंट नहीं था, दोनों साइड से ही बचा हुआ था, इसीलिए मैंने इस तरीके से इसे कट किया है। अब मैं फ्यूज़ पेपर को इस फैब्रिक के ऊपर रखकर प्रेस करूँगी ताकि ये इसके साथ जॉइंट हो जाए। अब जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे मैं कट कर लूँगी।
अब हम यहाँ पर फोल्ड कर सके उतना ही फैब्रिक रखना था, तो मैं देखिए यहाँ पर इस तरीके से इसे फोल्ड करते हुए सिलाई कर लूँगी। जहाँ पर हमारा राउंड शेप आ रहा है वहाँ हमें थोड़े-थोड़े कट लगाने हैं, तो बहुत ही इजीली और अच्छी फिनिशिंग के साथ ये फोल्ड हो जाएगा। तो सेम इसी तरीके से हमें सेकंड फैब्रिक पे फोल्ड कर लेना है सेकंड हिस्से में। और एक साइड पर देखिए मैंने यहाँ पर फोल्ड नहीं किया था और इसके ऊपर मैं दूसरा हिस्सा रखूँगी और इस तरीके से इसे मैं दोनों को अटैच कर लूँगी। अब जो ये रेडी हिस्सा है उसे हमें इसके हमारा जो मेन फैब्रिक है kurti का उसके ऊपर रखना है। राइट साइड पर हम राइट साइड ही रखेंगे और जो अस्तर का फैब्रिक था उसे हम ऊपर रखेंगे। अच्छे से सेट करने के बाद यहाँ पर हमें पिन अप कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर सिलाई के कच्चे टाँके भी लगा सकते हैं। अब यहाँ पर नेक पर देखिए मैं सिलाई कर लूँगी और साइड में भी हम गले पर भी सिलाई करके अटैच कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई कर ली है और पिन भी रिमूव कर दी है। अब जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे मैं कट कर लूँगी और यहाँ पर हमें छोटे-छोटे नोचेस लगाने हैं। नोचेस लगाने के बाद हम अस्तर को अंदर की साइड मतलब कि नीचे की साइड फोल्ड कर लेंगे और ऊपर यहाँ पर देखिए हम सिलाई कर लेंगे ताकि हमारे top स्टिच करने से अच्छी फिनिशिंग आ जाए।
तो ये मैंने top स्टिच कर ली है। अब जो बैक साइड है वहाँ पर हम kurti का जो मेन फैब्रिक है उसे और अस्तर को ज्वाइंट कर लेंगे और इस तरीके से टर्न कर लेंगे। तो ये हमारे बैक और फ्रंट के हिस्से रेडी हो चुके हैं। हमने यहाँ पर लाइनिंग को अटैच कर लिया है। अब मैंने जो ऊपर का मेन फैब्रिक था साड़ी का उसे एक्स्ट्रा कट किया था, ज़्यादा कट किया था। तो यहाँ ऊपर से देखिए मैं इस तरीके से इसे अच्छे से फोल्ड करके सेट करके रखा है। 15 इंच पर मार्क कर लूँगी और नीचे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने स्ट्रेट कट कर लिया था तो नीचे से हमें 5 इंच पर मार्क करना है और इसे हम राउंड शेप देंगे। और ऊपर से देखिए इस तरीके से हमें अस्तर की सेटिंग करते हुए पूरा क्रॉस में ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर लेंगे।
एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करने के बाद हम इसे ओपन करेंगे और अस्तर के ऊपर इस तरीके से हम साइड में सिलाई लगा देंगे। सेम इसी तरीके से फ्रंट हिस्से को भी मैंने रेडी कर लिया है। अब दोनों की राइट साइड हमें फेस करते हुए रखना है और इसके शोल्डर को हम जॉइंट कर लेंगे। तो ये हमारे शोल्डर जॉइंट हो चुके हैं। अब हमें क्रॉस में बायस पट्टी कट करनी है और स्लीव्स पर देखिए हम इस तरीके से रॉन्ग साइड पर स्ट्रिप को अटैच करेंगे और फिर इसे हमें राइट साइड पर टर्न करना है। यहाँ पर हम डबल फोल्ड करेंगे और ऊपर सिलाई कर लेंगे। तो सेम इसी तरीके से सेकंड स्लीव्स पर भी हम कर लेंगे। अब हमें अस्तर का जो फैब्रिक था उसके बॉटम में डबल फोल्ड करके सिलाई कर लेनी है और सिलाई करने के बाद हम यहाँ ऊपर से दोनों साइड से इसे सिलाई करके अटैच कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा यहाँ पर अटैच हो चुका है और मैंने अस्तर में भी फोल्ड कर लिया है। अब जो हमारी kurti का बॉटम है मेन साड़ी का, वहाँ पर भी मैं डबल फोल्ड कर लूँगी। तो ये देखिए इस तरीके से ये रेडी हो चुका है। आप चाहें तो यहाँ पर पीको भी करवा सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर इस तरीके से बटन लिए हैं, सो बटन। आप यहाँ पर टसल्स भी लगा सकते हैं और मेरे बटन कुछ अच्छे से मैच नहीं हो रहे हैं। आप अपनी पसंदगी के हिसाब से बहुत ही अच्छी अच्छी वैरायटी के बटन्स मिलते हैं तो उसका यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस, ये हमारी kurti बिल्कुल रेडी हो चुकी है। old saree का मैंने इस तरीके से रीयूज़ किया है। आई होप आपको ये आइडिया पसंद आया होगा। सो प्लीज़ गाइस, Video पसंद आया है तो इसे LIKE करना, शेयर करना और चैनल को SCBRIBE नहीं किया है तो ज़रूर कर लेना। ऐसे और नए और इंटरेस्टिंग Video के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय भारत।